रूस ने अचानक ये कहकर दुनिया को चौंका दिया है कि वो काला सागर अनाज समझौते को आगे नहीं बढ़ाएगा। ये समझौता इस बात की गारंटी थी कि यूक्रेन से आने वाले अनाज के जहाज़ों को सुरक्षित रखा जाएगा। सोमवार को समझौता खत्म हो गया। ये समझौता संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड स्टेट और तुर्की की मध्यस्थता से हुआ था। दोनों देश फिर एक बार इसे बढ़ाए जाने पर जोर दे रहे हैं। रूस को लगातार समझौता कायम रखने के लिए राजी करने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन रूस ने एक ना सुनी और समझौता रद्द हो गया। तो जानते हैं आखिर क्या है काला सागर अनाज समझौता और क्यों इसके खत्म होने से दुनिया पर प्रभाव पड़ेगा। आइए समझने की कोशिश करते हैं। रूस के साथ युद्ध झेल रहा यूक्रेन सबसे बड़ा खाद्यान्न निर्यातक देश है। खासतौर से यहाँ गेहूं और मक्का का निर्यात किया जाता है। निर्यात का ज़्यादातर हिस्सा संयुक्त राष्ट्र के खाद्य सहायता कार्यक्रम को मजबूत करता है। पिछले साल फरवरी में जब रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण किया था तो सबसे पहले यूक्रेन के प्रमुख बंदरगाहों पर कब्जा किया था। इससे खाद्य पदार्थों की कीमतों में इजाफा होने लगा था। खासतौर से दुनिया के वो देश जो गरीब है उनमें खाद्य संकट बढ़ गया था। इसके बाद इस संकट का हल निकालने का प्रयास शुरू हुआ था। फरवरी 2022 से लगातार बढ़ रहे खाद्य संकट को खत्म करने के लिए संयुक्त राष्ट्र और तुर्की ने मध्यस्थता करके रूस को काला सागर अनाज समझौते के लिए राजी किया था। इसके तहत रूस ने यूक्रेन के तीन बंदरगाह चोर्नोमोस्को, पिवडेनी और उड़ीसा से खाद्यान्न ले जा रहे जहाज़ों को जांच के बाद आगे जाने की अनुमति दे दी थी। काला सागर में 310 नॉटिकल माइल्स लंबा और 3 नॉटिकल माइल्स चौड़ा एक सुरक्षित रास्ता भी तैयार किया गया था। काला सागर अनाज समझौता सबसे पहले जुलाई 2022 में 120 दिन के लिए हुआ था। नवंबर 2022 में इसे फिर से 120 दिन के लिए बढ़ा दिया गया था। मार्च महीने में जब फिर से समझौते को रिन्यू करने की बात आई तो रूस ने इसे सिर्फ 60 दिन के लिए ही बढ़ाया था। 17 मई को फिर इसे 60 दिन के लिए एक्सटेंड कर दिया गया था, जो 17 जुलाई को ख़त्म हो गया। यूएस और तुर्की की मध्यस्थता के बावजूद रूस समझौते से पीछे हट गया। दरअसल पश्चिमी देशों ने रूस पर कई प्रतिबंध लगा रहे हैं। ऐसे में रूस को अपने कृषि उत्पाद निर्यात करने में परेशानी हो रही है। समझौते से हटने के पीछे भी रूस की ओर से यही तर्क दिया जा रहा है। हाल ही में 13 जुलाई को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने समझौता रद्द करने के इरादे जता दिए थे। रिपोर्ट के मुताबिक पुतिन ने कहा था कि हमने इस सौदे को आगे बढ़ाने के लिए बार-बार सद्भावना दिखाई, लेकिन अब बहुत हो गया। रूस ने ये भी तर्क दिया था कि वो इस समझौते के लिए वैश्विक खाद्य सुरक्षा निर्धारित करने के लिए तैयार हुआ था, लेकिन यूक्रेन उच्च और मध्यम आय वाले देशों को ही खाद्यान्न निर्यात कर रहा है। I hope आपको काला सागर अनाज समझौता क्या है और रूस ने इसे क्यों ख़त्म किया इसके बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।